भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में एमएससी एग्रोनॉमी में पढ़ाई कर रहे भदोही जिले के सत्यम रावत को अच्छे परफॉर्मेंस पर देश की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा स्वर्ण पदक देकर सम्मानित किया गया। स्वर्ण पदक मिलने के बाद जनपद आगमन पर ज्ञानपुर नगर वासियों ने हरिहरनाथ मंदिर परिसर में फूल मालाओं एवं ढोल नगाड़ों के साथ उनका जोरदार स्वागत किया। जिले के ज्ञानपुर विकासखंड क्षेत्र के बड़ाडीह निवासी सत्यम रावत दिल्ली के भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान में एमएससी की पढ़ाई कर रहे हैं। पढ़ाई के साथ ही ओवरऑल अच्छा परफॉर्मेंस होने पर विद्यालय में मुख्य अतिथि के रूप में पहुँची राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के हाथों स्वर्ण पदक मिला। सत्यम सरोज सत्यम सरोज को स्वर्ण पदक मिलने पर जहाँ विद्यालय परिसर ने बधाई दी तो वहीं जनपद आगमन पर लोग ढोल नगाड़े के साथ सत्यम का फूल मालाओं से लाद कर जोरदार स्वागत किया। लोगों ने बताया कि आज के युवा के लिए सत्यम प्रेरणा है और जिले को गौरवान्वित करने का कार्य किया है। आने वाले समय में जिले के हर युवा पीढ़ी देश और जिले का नाम रोशन करे, यही हमारी कामना है। अपने स्वागत से अभिभूत सत्यम रावत ने कहा कि परिवार का स्नेह और लोगों का प्यार का परिणाम है कि आज इस मुकाम तक पहुँचने में सफल हुए हैं। भगवान इसी तरह कृपा बनाए जिससे आने वाले समय में देश और समाज के लिए अच्छा कार्य कर सकूँ। StreetBuzz के लिए भदोही से नितेश श्रीवास्तव की रिपोर्ट।
मेरा नाम सत्यम रावत है। मैं बड़ाडीह ज्ञानपुर का निवासी हूँ और मेरे पिताजी का नाम राजेश रावत है। हमारे चाचा हैं लुड्डू रावत और संजय रावत। और मैं अपनी एमएससी की degree Indian agriculture research institute नई दिल्ली से प्राप्त किया हूँ और वहाँ पे मैंने स्वर्ण पदक में ओवरऑल परफॉर्मेंस जो होता है एकेडमिक्स का, उसका रहा मेरा अच्छा। तो उसके उसके, उसी की उसी की वजह से हमको माननीय महामहिम द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा गोल्ड मेडल प्राप्त हुआ है। और अभी मैं बहुत ही अच्छा महसूस कर रहा हूँ कि ये जो जनता का सपोर्ट और हमारे परिवार का आशीर्वाद हमको ऐसे ही मिलता रहे ज्ञानपुर में। और बाबा विश्वनाथ, बाबा संकट मोचन, बाबा हरिहरनाथ, इंशावी बाबा काकादेव महाराज, सबका आशीर्वाद ऐसे बना रहे, ऐसे ही ज्ञानपुर और भदोही जिला का नाम रोशन हो और भारत के एक अच्छे मौका में। मेरे एमएससी की एमएससी की जर्नी में आ, मेरी जो ओजीपीए थी और प्लस प्रेजेंटेशन हुआ था उसका, फिर ओवरऑल मैंने जो पोस्टर प्रेजेंट किया है, ओरल प्रेजेंट किया है, ओवरऑल कितना खेले कूदे, तो सब मिला के एक ओवरऑल गोल्ड मेडल मिलता है वहाँ पे। तो उस पूरे एनालिसिस करने के बाद सौ नंबर का होता है, उसमें सबके नंबर बटे होते हैं, तो उस बावजूद फिर मेरा जो टॉप रैंक आया है उस हिसाब से फिर हमको मिला है। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट, नई दिल्ली, पूसा।